नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आगे डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
थोक बाजार में जिन्सों में टिकाव, गुड़ चीनी में कोई बदलाव नहीं। सीनियर सिटीजन को नहीं भरना होगा आईटी रिटर्न, लेकिन बैंक को देनी होगी जानकारी।
आयकर विभाग ने चालू वित्त वर्ष में 1 अप्रैल से 10 अगस्त तक पहले पाँच महीने में बाईस लाख निन्यानवे हजार करदाता को सड़सठ हजार चार सौ एक करोड़ रुपए का रिफंड किया है।
विभाग ने आज यह बताया कि दो करोड़ छब्बीस लाख एक हजार नौ सौ अठारह करदाताओं को सोलह हजार तीन सौ तिहत्तर करोड़ रुपए रिफंड किए गए हैं। इसी तरह से एक लाख सैंतीस हजार तीन सौ सत्ताईस मामलों में इक्यावन हजार उनतीस करोड़ रुपए कॉर्पोरेट कर का रिफंड हुआ है। Bureau report, BCN news.
Market regulator SEBI ने निवेशकों से सिक्योरिटी मार्केट में उनके निवेश की प्रोसेसिंग में कोई दिक्कत न हो, इसके लिए 30 सितंबर तक अपने पैन को आधार से लिंक जल्द से जल्द करने को कहा है।
सेबी ने एक प्रेस रिलीज में central board of direct tax CBDT द्वारा 13 फरवरी को जारी अधिसूचना का हवाला दिया है, जिसमें कहा गया है कि अगर 30 सितंबर तक पैन और आधार को लिंक नहीं किया गया तो पैन काम करना बंद कर देगा। अगर पैन नहीं होगा तो कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं हो पाएगा। सेबी ने सभी कंपनियों को यह पक्का करने को कहा है कि निवेशकों के पैन कार्ड आधार नंबर 30 सितंबर 2021 से पहले लिंक कर लिए जाए। Bureau report, BCN news.
सप्ताहांत पर शनिवार को दिल्ली थोक जींस बाजार में सभी जींसों में टिकाव देखा गया। वैश्विक बाजार की तेजी की वजह से शुक्रवार को स्थानीय बाजार में भी जबरदस्त तेजी रही थी।
लेकिन शनिवार को सभी खाद्य तेलों में भी स्थिरता बनी रही। इस दौरान सोया रिफाइंड, सूरजमुखी तेल, वनस्पति सरसों तेल, मूंगफली तेल और पाम ऑयल के भाव पिछले दिवस पर टिके रहे। मीठे के बाजार में आवक और उठाव समान रहने से गुड़ चीनी में कोई बदलाव नहीं हुआ और उनके भाव पिछले कारोबारी दिवस के स्तर पर टिके रहे। दाल दलहन के बाजार में मसूर दाल, चना दाल, मूंग दाल, उड़द दाल और अरहर दाल में कोई बदलाव नहीं हुआ। चने के भाव भी स्थिर रहे। अनाज मंडी में उठाव सुस्त रहने से गेहूं और चावल के भाव पिछले कारोबारी दिवस के भाव पर स्थिर रहे। Bureau report, BCN news.
Indian Oil ने दो नए premium lubricant Servo green mile और सर्वो रफ्तार लॉन्च किए हैं।
इन्हें विशेष रूप से बी एस सिक्स वाहनों के लिए डिजाइन किया गया है ताकि उत्सर्जन को कम करने और इंजन के प्रदर्शन में सुधार करने में मदद मिल सके। यह नए और पर्यावरण के अनुकूल लुब्रिकेंट कार्बन फुटप्रिंट को कम करने और सबसे उन्नत पेट्रोल और डीजल वाहनों के लिए कड़े विनिर्देशों को पूरा करने में मदद करेंगे। Bureau report, BCN news.
आयकर विभाग ने 75 वर्ष और उससे अधिक उम्र के वरिष्ठ नागरिकों को वित्त वर्ष 2021 और 22 के लिए आयकर रिटर्न दाखिल करने की छूट के लिए घोषणा फॉर्म को अधिसूचित कर दिया है। यह फॉर्म वरिष्ठ नागरिकों को बैंकों में जमा कराना होगा।
वित्त वर्ष 2021 और 22 के बजट में पेंशन आय और उसी बैंक में सावधि जमा एफडी पर ब्याज पाने वाले 75 साल और अधिक उम्र के वरिष्ठ नागरिकों को कर रिटर्न दाखिल करने से छूट का प्रावधान पेश किया गया है। इन वरिष्ठ नागरिकों को 1 अप्रैल से शुरू हुए वित्त वर्ष के लिए आयकर रिटर्न दाखिल करने की जरूरत नहीं होगी। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी ने ऐसे वरिष्ठ नागरिकों के लिए नियमों और घोषणा फॉर्म को अधिसूचित कर दिया है। वरिष्ठ नागरिकों को यह फॉर्म बैंक में जमा कराना होगा, जो पेंशन और ब्याज आय पर कर काटकर उसे सरकार के पास जमा कराएंगे। आयकर दाखिल करने की छूट उन्हीं मामलों में मिलेगी जिनमें ब्याज आय उसी बैंक से प्राप्त होगी जहां पेंशन जमा होती है। आयकर कानून के तहत एक निर्धारित सीमा से अधिक की आय वाले सभी लोगों को रिटर्न दाखिल करना होता है। वरिष्ठ नागरिकों और अत्यंत वरिष्ठ नागरिकों, इनके लिए यह सीमा कुछ अधिक है। कर रिटर्न दाखिल नहीं करने पर जुर्माना तो लगता है और साथ ही संबंधित व्यक्ति को अधिक स्रोत पर कर कटौती देना पड़ता है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
थोक बाजार में जिन्सों में टिकाव, गुड़ चीनी में कोई बदलाव नहीं। सीनियर सिटीजन को नहीं भरना होगा आईटी रिटर्न, लेकिन बैंक को देनी होगी जानकारी।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।